Hello everyone, welcome back to the Treasure of Knowledge. तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ हमारी क्लास 9th English की 2023 की बोर्ड परीक्षा का पेपर। तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स रियली आज की वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस पेपर को सोल्व करने का तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। और इस बार 2024 में जो आपका इंग्लिश का पेपर आएगा, यानी कि 18 मार्च को जो आपका इंग्लिश का पेपर होने वाला है, वो सेम ऐसा ही आएगा, बिल्कुल इसी तरीके से इसी पैटर्न पर पेपर आपका आएगा, इसी ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग आपका पेपर सेट होकर आएगा। और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ हेल्प मिलने वाली है, तो बस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, इस पेपर का कोड 923 है, कक्षा नवीं वार्षिक परीक्षा 2022 और 23 का ये ओरिजिनल पेपर है, बिल्कुल रियल का पेपर ये है। पेपर आपका 80 नंबर का आएगा, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था। टोटल नंबर आप क्वेश्चन 16 रहेंगे, 3 घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा। सेक्शन में पेपर डिवाइड रहेगा। सेक्शन ए रीडिंग इसके लिए होता है जो कि एक पैसेज है। तो देखो पूरा एक पैसेज, इसका क्वेश्चन किस तरीके से आएगा। Read the following passage and answer the questions on the basis of comprehension of the passage. तो इनके कहने का मतलब ये है कि ये जो पैसेज, इस पैसेज को केयरफुली आपको रीड करना है और रीड करने के बाद इस पैसेज से जो क्वेश्चंस बनाए गए हैं उनके आंसर आपको बताना है। तो आपको पहला काम यही कर लेना है कि पैसेज को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक रीड करना है। अगर आपकी रीडिंग अच्छी है, अगर आपसे रीडिंग नहीं बन पाती, रीडिंग आपकी ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना है, फिर आपको टेक नंबर 2 लगा देना है। और टेक नंबर 2 क्या है कि पहले पैसेज को रीड बिल्कुल मत करो, आप सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करो। क्या करो, क्वेश्चन को रीड कर लो और क्वेश्चन को रीड करने के बाद आप क्वेश्चन के आंसर को पहले लाइन से ही सर्च करना स्टार्ट कर दो। कमाल की बात यह है कि पहले क्वेश्चन का आंसर स्टार्टिंग में ही मिल जाता है, दूसरी तीसरी लाइन में ही ज्यादातर मिल जाता है, हर बार नहीं होता, ज्यादातर स्टार्टिंग की 2-3 लाइन में ही फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद ऐसा सिस्टम चलता है, ज्यादातर होता है, हर बार नहीं होता है, ट्रिक बराबर काम करती है। तो ट्रिक नंबर 2 को फॉलो करते हैं, पैसेज को रीड करने में टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कहा गया है Robert Bruce wanted to drive out the English from, ठीक है। अब यहाँ पे 4 ऑप्शन दिए हैं, अब आपको ऑप्शन की हेल्प लेना है और ऑप्शन की हेल्प से आपको ये देखना है कि कौन सी कंट्री का नाम ऊपर आया हुआ है। तो चलते हैं ऊपर, और ऊपर यहाँ से आप रीड करना स्टार्ट करना और आपको यहाँ पे दिखेगा एक कंट्री का नाम स्कॉटलैंड। और अब इसको कंफर्म करने के लिए आप लाइन को पढ़ लीजिए। देखो यहाँ पे क्या कहा गया है, the example of Robert Bruce is before us, he was the king of Scotland, Scotland का किंग था भैया। He wanted to drive out the English from his country, तो his country कौन सी थी उसकी, स्कॉटलैंड ही थी, बाकी कहीं नाम है दूसरी कंट्री का नहीं है। तो इंग्लैंड, आयरलैंड, नागालैंड बिल्कुल नहीं आया, तो क्या आया है, स्कॉटलैंड। बच्चों यही हमारा राइट आंसर होगा, तो option number B is the correct answer. तो बी हमें बता देना है, समझ में आया ना आपको, इस तरीके से पैसे सोल्व करके आना। बी हमारा राइट आंसर है। जब आंसर लिखोगे तो आंसर में कैसे करोगे, पहले का बी लिखना और इसका नाम भी लिख देना, जैसे स्कॉटलैंड है तो S C O T L A N D, ऐसे आंसर को लिख के आना, ठीक है, क्वेश्चन को उतारना नहीं। अब सेकंड क्वेश्चन देख लीजिए, how many times was he defeated, two times, four time, many times. तो इसको कंफर्म करने के लिए ऊपर चलते हैं और देखते हैं, ये मिल गया, he was defeated many times, एक बार में मिल गया। तो देखो इसका आंसर देखते हैं कौन से ऑप्शन में, थर्ड नंबर पे, तो मेनी टाइम्स, ये राइट आंसर होगा। What did the spider do, तो आपको समझ में नहीं आ रहा लेकिन बस वर्ड को मिलाइए। तो देखो स्पाइडर के बारे में बात करना है, तो spider, there he saw spider, it try to reach the ceiling, लिखा हुआ है ना बच्चों, ये लिखा हुआ it tried to reach the ceiling. तो देखते हैं कौन से ऑप्शन में है, तो ये मिलेगा फर्स्ट में ही, it try to reach the ceiling A. Who was Robert Frost, Robert Frost कौन था भाई, अ किंग था। ये देखो ऊपर भी मैंने आपको बता ही दिया था पहले, फिर भी कंफर्म कर लो। तो ये आपको यहाँ मिल जाएगा, he was the king of Scotland, तो द किंग. तो भाई ये राइट आंसर क्या आएगा इसका, किंग आएगा, तो अ किंग। अपोजिट बताना है सेट का, सेट का अपोजिट होता है हैप्पी, ठीक है। ऐसे पैसेज को आपको सोल्व करना है, ये पांच नंबर आपके हो गए। सेकंड क्वेश्चन ये है, तो इसको पढ़ लीजिएगा और इसके आंसर भी देख लो। रॉबिन्सन क्रूजी लिव्ड, तो कहाँ पे रहता था भाई, अलोन इन द फॉरेस्ट, तो यहाँ पे आपको बन जाएगा इन द फॉरेस्ट, ठीक है। बाकी ये है आप आंसर सर्च कर लेना, यहाँ पे ये टिक करे हुए तो आप बुक से सर्च कर ले, इससे पैसे से सर्च कर लेना, ठीक है। अपोजिट पूछा हैप्पी का अपोजिट यहाँ पे सेड आएगा, ठीक है। अब इसके बाद आता है एक सेक्शन बी, जो कि राइटिंग स्किल होता है। इसमें क्वेश्चन देखो, ये एक पैसेज है और पैसेज में आपसे टाइटल पूछ रहे हैं और इससे नोट मेकिंग पूछी जा रही है, तो आपको टाइटल बता देना है और नोट्स बना बनाना है। इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है कि किस तरीके से नोट्स बनाए जाते हैं, उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा कि नोट्स बनाना आपको सिखाया जाएगा। चार नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। इसके बाद आते हैं लेटर पे, ये एप्लीकेशन है, देखो principal asking for the grant you three days leave की एप्लीकेशन है। अब बच्चों एप्लीकेशन में आपको याद इतना रखना है कि यहाँ पे जो नाम दिया गया है तो वो नाम ही आपको यूज करना है, स्कूल का नाम जो दिया गया है वही नाम आपको यूज करना है, फॉर्मेट आपका बिल्कुल लेफ्ट से ही चलेगा, ठीक है। प्लेस का नाम भी आपको वही यूज करना है, यहाँ पे दतिया दिया दतिया यूज करना है। अब क्वेश्चन में आपका जो भी स्कूल का नाम, आपका नाम, प्लेस का नाम, वो आपको यूज करना है। ये formal letter क्या और में इनफॉर्मल लेटर है, अगर आप ये करना चाहते हैं ये भी कर सकते हैं, ठीक है। चार नंबर का आपका लेटर आएगा। इसके बाद देखो आपका पैसेज आएगा, आर्टिकल है उसके और में देखना पैसेज, और में पैसेज, तो ये टॉपिक दिए पैसेज के पांच नंबर का पैसेज आएगा। फिर एक आपका पिक्चर गाइडेड कंपोजिशन आएगा, जो पिक्चर गाइडेड कंपोजिशन, पिक्चर को देख के आपको करना क्या है, आपको एक पैराग्राफ राइट करना है, ये तीन नंबर का आएगा। अब देख लेते हैं सेक्शन सी ग्रामर, ये ग्रामर है तो हितेश इस टेन नंबर की ग्रामर है, फाइव मार्क्स के फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे, फाइव मार्क्स की do राइट। तो हितेश इज इंजीनियर, इंजीनियर के पहले एन आएगा क्योंकि वाउल साउंड है, there is not negative sentence है तो एन ही आएगा। टू लगा हुआ है तो यहाँ पे पास्ट की बात है, येस्टरडे वेंट आएगा। पेजेस काउंटेबल है तो मैनी आएगा। फिजिक्स इज आएगा। What time, what is the time by, यहाँ पे आएगा बाय।
और वी ओबे और टीचर, तो यहाँ पे क्या आएगा, वी मस्ट। बस आउट टू यूज़ करना चाहिए क्योंकि मॉरल ड्यूटी है, आउट टू यूज़ कर लेना। ये हो गया आपके फिलअप्स और ये हमारे do as directed. Soumya does her homework every day, तो negative Soumya does not do her homework every day, ये राइट आंसर होगा। Soumya does not do her homework. इसको करेक्ट करना है तो we should protect our forest, we should protect our forest, ये रीअरेंज। Purvi goes to office at ten A M, question use करना है, हु से बनाना है तो who goes to office at ten A M, तो who goes to office at ten A M, who से बन जाएगा। If you study hard you will succeed, तो राइट आंसर आपको अनलेस का यूज करना है तो कैसे बनेगा, unless you study hard you will not succeed हो जाएगा, unless you study hard you will not succeed. So that का यूज करना है तो Sujata is so lazy that he that she can not work herself, Sujata is so lazy, to हटा के सो लगेगा, that she can not work herself. Rajesh and Madhuri is going, correct करना है तो इसकी जगह पे आर आ जाएगा, Rajesh and Madhuri are going home आ जाएगा। हु का यूज करना है, the lady is the principal of our school, the lady is talking to Urmila, तो the lady who is talking to Urmila is the principal of our school, ये राइट आंसर होगा। सेवन है यानी फाइव करना है आपको, ठीक है, तो कोई फाइव कर देना। इसके बाद सेक्शन डी एमसीक्यूज आएंगे आपके बुक से, तो चार नंबर के एमसीक्यूज आएंगे, देखो चार नंबर के। हाउ ओल्ड इज मार्जी, कितने साल की थी, ग्यारह साल की थी। What Albert Einstein class क्या कहते थे उसको, जीनियस कहते थे। What did Kalam father क्या सिखाया इनको, ऑनेस्टी सिखाई थी। Which foreign language did Alvin, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या आ जाएगा, फ्रेंच। और ये आपका एक एक्सट्रैक्ट जो कि बुक से लिया गया है, प्रोज से, देखो ये एक्सट्रैक्ट को पढ़ लेना, इसके क्वेश्चन देख लो। लेसन किससे लिया गया है, माय चाइल्डहुड से लिया गया है, टैमरेट सीट के बारे में बात की गई है, तो ये इसको पढ़ लेना। न्यूज़पेपर, ये पोम का एक्सट्रैक्ट है, एक एक्सट्रैक्ट पोम का आएगा और ये क्वेश्चन आंसर है। अब क्वेश्चन आंसर को देख लो, इसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन आपके रिपीट हो सकते हैं, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What did Margie write in her diary, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Where was Bismillah Khan born, who were the people in Qazi's family, ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिएगा क्योंकि जो क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है इनमें से ज़्यादातर क्वेश्चन आपके रिपीट हो सकते हैं। ये जाइए, देखो पाँच नंबर के, दस नंबर, बारह नंबर के आपके ये छह क्वेश्चन आएंगे शॉर्ट प्रोज के, पोम के आएंगे आपके चार नंबर के, और इसके बाद आएंगे आपकी सेकंड वाली बुक से चार नंबर के, और लॉन्ग क्वेश्चन एक एक आएगा। देखो एक प्रोज का, एक पोएम का, एक सेकंड वाली बुक से तीन तीन नंबर के, ठीक है। बस ये रहा पूरा पूरा पेपर जो मैंने आपको एक्सप्लेन करा दिया है। बस इस पेपर के अकॉर्डिंग आप स्टडी करो, सेम पेपर आपका आने वाला है, बस क्वेश्चन को थोड़ा बहुत चेंज कर दिया जाएगा, लेकिन इसमें जो जो आया है वो सारी चीज़ें पेपर में आएंगी, यानी कि पैसेज दो आए हैं तो पैसेज आएंगे, एप्लीकेशन आएगी, नोटिस मतलब नोटिस नहीं आएगा। आ, इसके अलावा ऐसे ये सारे टॉपिक आपको एग्जाम में आने वाले हैं। ओके स्टूडेंट, तो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और यदि चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.